Hi divine family, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं, डिवाइनली ब्लेस्ड हैं, टोटली सेफ हैं, सिक्योर हैं, आपके लव्ड वंस टोटली सेफ हैं, सिक्योर हैं। सो फ्रेंड्स, इससे पहले मैं ये रीडिंग स्टार्ट करूं, मैं उन सब के नेम्स शाउट आउट करना चाहती हूं जो मेरे सुपर हीरोज़ हैं, जो मेरे सुपर हीरोइंस हैं, ठीक है, जिनके पास एक्चुअल में सुपर thanks देने की शक्ति है और जिन्होंने मेरे लिए ये सुपर thanks भेजा है। मैं उन सब के नेम्स शाउट आउट करना चाहती हूँ। सो, सबसे पहला नेम आ रहा है Vinita Chittora, thank you so much, thanks a lot. Anish Nihalani from US, thank you doctor Anish, thanks a lot. Sushma Kumari, thank you Sushma. Nature Beauty, thank you, thanks a lot. Mamta Sahu, thank you so much Mamta ji, thanks a lot. Kavita, thank you so much, thanks a lot. Rakesh Dubey, thank you so much, thank you Rakesh. Ashutosh Deepti Mahale, thank you so much. यहाँ पे किसी का नेम नहीं है, सो उनका यहाँ पे यूज़र आईडी है nine M Q seven Z I one Q, thank you so much, thanks a lot. And Deepika, thank you so much Deepika, आपने मेरे लिए सुपर thanks भेजा था एंड, uh, मुझे मेल किया था, so thanks a lot, thank you. मैं आपका नेम पिछली वाले में नहीं ले पाई, सो मैं इसलिए अब आपका नेम शाउट आउट कर रही हूँ। Sarwat Jahan, thank you so much. Sudhir Kulkarni, thank you, thanks a lot. Vishwajeet Kshir Sagar, thanks a lot. AG style fitness trainer, thanks a lot, thank you. Murli Chandanani, thank you so much, thanks a lot. Narayan Chhetri, thank you, thanks a lot. Waseem Khan, thank you, thanks a lot. Nisha Kulkarni, thank you. Let art work studio, thank you so much. Navyaksh, thank you so much. Jeet Ganesh art, thank you so much. Lata versatile, thank you so much, thanks a lot Lata. Kalyan Sundarams, thank you, thanks a lot. Navyaksh, thank you once again Navyaksh. Pragati Prateek, thank you so much, thanks a lot. ये फिर से किसी का नेम नहीं है, सो मैं उनके भी यूज़र आईडी का नेम बता रही हूँ, seven M Q nine X R four Z. So please मुझे कमेंट सेक्शन में अपना नाम बताइएगा। Vishwajeet Kshir Sagar, thank you so much. So friends, thank you so much. And मैं चाहती हूँ कि आपने जो मेरी तरफ सुपर thanks भेजा, आपके जीवन में ये सुपर नेचुरल पावर्स को बढ़ा दे, ठीक है। और ये पॉजिटिव एनर्जी आपकी तरफ मैं भेज रही हूँ, जिससे कि आपके जो सुपर पावर्स हैं, सुपर नेचुरल पावर्स हैं, जो दिव्यता है, जो दिव्य शक्ति आपके अंदर वास करती है, वो और ज़्यादा बढ़ जाए, ठीक है, उसमें और ज़्यादा वृद्धि हो और आपकी तरफ आप इस प्रकार के मैग्नेट बन जाए जो अपनी ओर प्रेम को आकर्षित करे, धन को आकर्षित करे, ठीक है। सो इन पॉजिटिव ब्लेसिंग्स के साथ आगे बढ़ते हैं, आते हैं अपनी डाउनलोड पर। फ्रेंड्स, आज जिस किसी की भी एनर्जी मैं चैनलाइज कर रही हूँ, आपको टारगेट किया जा रहा है, ठीक है। आपकी तरफ कुछ ऐसे नेगेटिव अटैचमेंट्स भेजे जा रहे हैं, कुछ ऐसे नकारात्मक अटैचमेंट्स आपकी तरफ भेज रहे हैं और ये जो कोई भी आपकी तरफ इस तरह की नेगेटिविटी भेजने की कोशिश कर रहे हैं, ये आपके खुद की फैमिली के लोग हैं और दुर्भाग्यवश आपको इन लोगों को अपनी फैमिली में you know गिनना पड़ता है, अपनी फैमिली में you know consider करना पड़ता है, ठीक है। सो ये दुर्भाग्यवश आपकी फैमिली के ही लोग हैं जो आपको टारगेट कर रहे हैं और ये एक ग्रुप है, ठीक है, पूरा फैमिली का एक ग्रुप है जो आपके अगेंस्ट वर्क कर रहा है। You know आपको स्पिरिचुअली ग्रो करने से रोकना चाहता है, आपकी आध्यात्मिकता में you know रोक लगा देना चाहते हैं, आपके जीवन में रोक लगा देना चाहते हैं। बहुत ही ज़्यादा डेंजरस लोग, बहुत ही ज़्यादा घटिया प्रवृत्ति के लोग, ठीक है, चोर प्रवृत्ति के लोग हैं ये। और लालची तो आप पूछिए मत कि किस हद तक लालच इन लोगों के अंदर बसा हुआ है, ठीक है। ये ऐसे लोग हैं जो आपकी ऊर्जा को you know चुरा लेना चाहते हैं, आपकी ऊर्जा के साथ you know नकारात्मक चीज़ों को अटैच कर देना चाहते हैं। तो आपको बहुत सावधान रहना है। हो सकता है आपने अभी रिसेंटली अपने विचारों में you know disturbance देखी हो, अपनी ऊर्जा में आपको कुछ डिस्टर्बेंस महसूस हुई हो, ठीक है। आपको अपने घर में हो सकता है कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स ख़राब होते हुए you know आपने ऑब्जर्व किया होगा कि कोई ऐसे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स ख़राब हो रहे हों, ठीक है। तो ये इंडिकेशन है कि आपकी तरफ इन लोगों ने कोई नेगेटिव एंटिटी भेजी है, ठीक है। किसी तरह की कोई डेमोनिक एंटिटी, किसी तरह की कोई शैतानी शक्तियाँ आपके ऊपर you know आक्रमण करने के लिए भेजी हैं, आप आपसे अटैच हो जाने के लिए भेजी हैं। एंड आपको आपके एंसेस्टर्स और एंजल्स इस चीज़ से अवेयर करा रहे हैं, क्योंकि जैसे ही इस चीज़ से आप अवेयर होंगे वैसे ही इन चीज़ों का प्रभाव ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। और इन चीज़ों का प्रभाव पलटकर उन्हीं लोगों पर पड़ने वाला है जिन लोगों ने आपकी तरफ ये चीज़ भेजी है, ठीक है। बहुत ही ज़्यादा निहायत ही घटिया प्रवृत्ति के लोग हैं ये। एंड uh, आपके साथ you know ये लोग एसोसिएट होकर रहना चाहते हैं ताकि आपके जीवन में you know आपके भाग्य uh, में जो कुछ भी ब्लेसिंग्स uh, लिखी हैं, जो आपके भाग्य में uh, जिस प्रकार की धन लक्ष्मी आपके भाग्य में लिखी है, उसको ये चुरा सके, उसको ये आपके भाग्य को चुराने की इंटेंशंस हैं इनकी, ठीक है। बदले की भावना है इन लोगों की, रिवेंजफुल एटीट्यूड है ये दुष्ट लोगों का। आपने बहुत ज़्यादा इस तरह के लोगों को झेला होगा, ठीक है, फैमिली में जो आपकी फैमिली बन के बैठे हैं और आपके शत्रु हैं, ठीक है, छिपे हुए शत्रु हैं एंड ये आपको बैक स्टैब करते हैं, राइट, एंड रिपीटेड बैक स्टैब्स इन्होंने किए हैं। हो सकता है आप पास्ट में किसी तरह की कोई गैदरिंग में इनसे मिले हों, किसी तरह की कोई पार्टी वगैरह में आप मिले हों, या आगे भी फर्दर आप किसी पार्टी में या गैदरिंग्स में इनसे मिलने वाले हैं, तो ये आपको you know target करने का, आपको uh, किसी तरह की कोई नेगेटिव एंटिटी आपके ऊपर you know experiment करने का ये लोग सोच रहे हैं, प्लान बना रहे हैं, प्लॉट कर रहे हैं, तो आपको एंजल्स और डिवाइन एनर्जीज सावधान कर रहे हैं। ऑल्दो ये चीज़ें बिल्कुल भी वर्क नहीं करने वाली हैं, ठीक है, ये लोग जो कुछ भी आपकी तरफ भेज रहे हैं, मैं अभी इसी क्षण इन चीज़ों को उनकी तरफ वापस भेज रही हूँ, ठीक है। मारकर उन चीज़ों को वापस वहीं भगा दिया जाएगा जहाँ से ये नेगेटिव एनर्जी आई है। कोई भी नकारात्मक ऊर्जा मेरे कलेक्टिव्स को अटैक नहीं कर सकती, ठीक है। आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है मैं पूरी तरह से प्रोटेक्टेड हूँ और मेरे ऊपर जो कुछ भी आक्रमण करने की कोशिश करी जा रही है वो सब कुछ बैकफायर होगा, वो सब कुछ वापस उसी दुष्ट व्यक्ति के पास लौटने वाला है, ठीक है। उसी व्यक्ति के ऊपर अटैक होगा जिसने मेरी तरफ इस तरह की गंदी चीज़ें भेजी हैं और उसी के जीवन में तहस नहस मचेगा जो कि मेरे जीवन में गलत चीज़ें मना रहा है, ठीक है। So send it back to sender immediately. I want all the negativity to backfire. Please send it back to sender immediately. Yeah, I call upon all my ancestors, my spirit guides, my angels, all the higher power, higher sources, सारी हाई पावरफुल एनर्जीज, ये सारी जो भी नेगेटिव एनर्जी मेरे कलेक्टिव्स की तरफ भेजी गई है, ये सारी नेगेटिव एनर्जी जो कुछ भी यहाँ भेजी गई है, ये सब कुछ बैकफायर होनी चाहिए, ठीक है। मेरे कलेक्टिव्स के जीवन से सारी नेगेटिविटी बैकफायर होनी चाहिए और उस सेंडर को कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए, ठीक है। और uh, मेरे कलेक्टिव्स को सुरक्षा प्रदान करिए, कवच प्रदान करिए, अभेद्य कवच प्रदान करिए। एंड I can see ये जो कोई भी व्यक्ति है ना, इस पर्सन के अंदर आपके लिए एक अलग टाइप का you know बदले की भावना है, बहुत ज़्यादा डार्क एनर्जी उस पर्सन की है, ठीक है। आपको डेफिनेटली पता है ये किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। एंड uh, ये जो पर्सन है ये आपके अगेंस्ट uh, एक हेट कैंपेन चलाता है, ठीक है, या चलाती है, ठीक है। आपके अगेंस्ट एक ग्रुप बना रखा है इस पर्सन ने और ये इस तरह के टोने टोटके, तंत्र क्रियाएं, गंदी क्रियाएं वगैरह आपके अगेंस्ट करने में लगी रहती है, ठीक है, या लगा रहता है। ये जो कोई भी पर्सन है, ठीक है, it's not about gender, it's a energy, it's a negative dark energy.
जो वो पर्सन कैरी करता है, उसके गंदे इंटेंशन, ईविल इंटेंशंस जो आपके अगेंस्ट वो कैरी करता है, ये सब कुछ बैकफायर होने वाला है। मैं चाहती हूँ ये सारी नेगेटिव एनर्जी वापस उसी सेंडर के पास फेंक दी जाए, उसके सर पर ही फेंकी जाए एंड मल्टीप्लाई इंटू हंड्रेड, सौ बार सौ गुना मल्टीप्लाई करके ये नेगेटिव एनर्जी उस दुष्ट व्यक्ति के पास भेजी जाए। Send it back to sender immediately. या ठीक है। सो, बहुत ही गंदी एनर्जी आपकी तरफ भेजने की कोशिश करी, वापस से आपको इल्यूजन में ट्रैप करने की कोशिश करी, भ्रम में ट्रैप करने की कोशिश करी ताकि आपकी प्रगति रुक जाए। ठीक है, इस पर्सन ने आपकी प्रगति को, आपके धन को फ्रीज करने की कोशिश करी। ठीक है, आपके धन को रोकने की कोशिश करी। ठीक है, एक तरह की ब्लॉकेज क्रिएट करने की कोशिश करी, एक तरह से ट्रैप करने की कोशिश करी आपकी ऊर्जा को। ठीक है, आपकी ऊर्जा को ट्रैप करने का सामर्थ्य किसी में नहीं है। ठीक है, क्योंकि आप एक दिव्य ऊर्जा का अंश हैं। ठीक है, आप एक दिव्य शक्ति का अंश हैं। सो दिव्य शक्ति के अंश को ट्रैप करने का सामर्थ्य किसी में नहीं है। और ये चीज़ें अगर वो पर्सन ट्राई कर रहा है तो वो अपने लिए रिस्क ले रहा है, बहुत बड़ा रिस्क वो पर्सन ले रहा है बार बार अपने लिए। एंड डेफिनेटली ये जो रिस्क है इसका टाइम ओवर हो चुका है। ठीक है, अब ज़्यादा समय उस व्यक्ति के पास नहीं बचा है, ज़्यादा ट्रायल्स अब वो नहीं कर सकता क्योंकि अब आपकी ऊर्जा में बढ़ोतरी होना शुरू हो चुकी है। आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा का जो लेवल है वो बहुत ज़्यादा अपग्रेड हो चुका है एंड अब उस पर्सन की जो शक्तियां हैं वो क्षीण हो चुकी हैं। ठीक है, वो अगर आपको टारगेट करने की कोशिश करता भी है तो ये जो शक्तियां हैं ज़्यादा देर आपको बॉदर नहीं कर पाती हैं। ठीक है, जस्ट एक दीपक you know प्रज्वलित करने मात्र से वो चीज़ें बैकफायर हो जाती हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये पर्सन अपने से you know आपका ध्यान भटका सकता है। ठीक है, ये पर्सन आपको इस तरह से मैनिपुलेट कर सकता है। ठीक है, इतना ज़्यादा मैनिपुलेशन वाली एनर्जी के साथ ये खेलता है। हो सकता है ये पर्सन आपको मैनिपुलेट करने की कोशिश करे कि आपको उस पर्सन पर डाउट है। ठीक है, आपको पता है कि ये वही पर्सन है जो आपके ऊपर इस तरह की गंदी क्रियाएं कर रहा है, लेकिन अचानक से आपको ऐसा फील हो कि शायद वो ना हो, शायद उस व्यक्ति की जगह कोई और व्यक्ति हो। ठीक है, तो आपको भटकाने की कोशिश कर सकता है ये पर्सन। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस पर्सन ने एक ग्रुप फॉर्म किया हुआ है। ठीक है, और uh, मैं आपको राशियाँ बताऊंगी, ठीक है। जो भी कुछ निकल के आएगा मैं आपको सारी बातें बताऊंगी। हो सकता है आप में से किसी का बर्थडे मई मंथ में होता हो, ठीक है। नंबर फाइव बहुत स्पेसिफिक आ रहा है, एट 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 आपको स्पेसिफिकली दिख रहा होगा। हो सकता है आपको फाइव टाइम्स एट दिखा हो, ठीक है। एंड पॉसिबल uh, है कि आपको बहुत सारे एंजल नंबर्स दिख रहे हैं, ट्वेल्व ट्वेल्व हो सकता है आपको दिखा हो, ठीक है। रिपीटेड एट आपको दिखे होंगे। अगर आपको कहीं टू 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 दिख रहा है तो आपकी जो ईड़ा नाड़ी और पिंगला नाड़ी है, यानी कि आपके अंदर जो divine feminine and divine masculine part है, ठीक है, शिव शक्ति ऊर्जा जो आपके अंदर विद्यमान है वो बैलेंस हो चुकी है, ठीक है। आप मैनिफेस्टेशन पावर्स को धारण करते हैं, ठीक है। आप जिस भी चीज़ के बारे में अपना फोकस बनाते हैं, ठीक है, आप उस चीज़ को हासिल करते हैं। एंड ये शत्रु अच्छे से जानता है, ठीक है, ये जो कोई भी है जो आपके प्रति शत्रुता का भाव रखता है, आपसे बदले की भावना रखता है, ठीक है, रिवेंजफुल एटीट्यूड है इस पर्सन का। एंड रिवेंजफुल भी इस वजह से है क्योंकि आपने उस पर्सन को घोस्ट किया, आपने उस पर्सन से बात करना बंद किया, ठीक है। आपको ये चीज़ पता है कि जब आप उस पर्सन से बात कर रहे थे तो भी उस पर्सन ने आपके साथ अच्छा बर्ताव नहीं किया, ठीक है। तब भी उस पर्सन ने आपके अंदर नेगेटिविटी you know impart करने की कोशिश करी, आपके दिमाग में नेगेटिव भावनाएं you know भरने की कोशिश करी। हो सकता है उस पर्सन से बात करते हुए आपको बहुत you know अंदर से वाइब्रेशन फील होती होगी, बहुत शिवरिंग सी फील होती होगी, बहुत अंदर से क्रोध महसूस होता होगा, इतना ज़्यादा तीव्र क्रोध आपको आता होगा कि आपके अंदर you know कंपकपी सी छूट जाती होगी, एक शिवरिंग आपको फील होती होगी। ये वही पर्सन है जिससे बात करते समय आपकी एनर्जी डिस्टर्ब होती है, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा you know vibration महसूस होती है, बहुत नेगेटिव वाइब्रेशन महसूस होती है। सो, ये आपकी फैमिली का मेंबर है एंड uh, बहुत ज़्यादा घातक है, बहुत you know छिप कर घात करने वाला व्यक्ति है। आपको इस पर्सन से सावधान रहना है। एंड uh, ये इस तरह की ईवल एक्टिविटीज़ में पूरी तरह से शामिल है, ठीक है। और uh, इस पर्सन का ईश्वर से, पॉजिटिविटी से कोई लेना देना नहीं है दूर दूर तक। आप जब भी इस पर्सन के आगे पूजा पाठ या you know भक्ति की बात करेंगे तो आप देखेंगे कि ये पर्सन तुरंत उस चीज़ पर you know question करेगा, क्रॉस क्वेश्चन करेगा, ठीक है, कि ये पूजा पाठ क्यों, ये ऐसा क्यों, ठीक है, यहाँ पे क्यों किया, वो क्यों किया, यहाँ क्यों गए। एंड this person, yes, ये पर्सन आपके ऊपर हर प्रकार से नज़र बनाए हुए है, ठीक है। आपकी हर एक एक्टिविटी को वॉच करता है ये पर्सन, ठीक है, या करती है। आ, ये बहुत ज़्यादा स्नीकी पर्सन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा नोजी, because लालच है इस पर्सन के अंदर, ठीक है, आपके भाग्य को चुराने का लालच है, ठीक है। इस पर्सन को पता है कि आप बहुत ज़्यादा भाग्यशाली हैं। इस पर्सन को पता है कि आप जो भाग्य धारण करते हैं वो you know one in million होता है एंड uh, उस चीज़ को ये पर्सन बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है, क्योंकि ये पर्सन आज भी स्टक सिचुएशन में है, ये आज भी जहाँ के तहाँ वहीं सड़ रहा है, ठीक है। अपने गंदे कर्मों की वजह से ये पर्सन प्रगति नहीं कर पा रहा है, ठीक है। सो इस पर्सन के अंदर रिवेंजफुल एटीट्यूड है और इस पर्सन की भावना ऐसी है कि ये आपको अपना दास बनाकर रखना चाहता है, ठीक है, आपको अपना दास या दासी बनाकर रखना चाहते हैं, आपको अपना स्लेव बनाकर रखना चाहते हैं और स्टक करके रखना चाहते हैं, जो कि संभव नहीं है, ठीक है। आप दिव्य शक्तियों का अंश हैं और एग्जैक्टली ऑपोजिट हैं आप इस पर्सन के, एंड आप जितना ज़्यादा इस पर्सन को अवॉइड कर सके उतना अच्छा है, ये चीज़ आपको बोली जा रही है, ठीक है। सो देखते हैं ये कौन पर्सन है जो आपकी तरफ अटैचमेंट्स भेजने की कोशिश कर रहा है, नेगेटिव अटैचमेंट्स भेजने की कोशिश कर रहा है। Let's see ये क्या अपडेट है, क्या एनर्जी है, मेरे कलेक्टिव्स को किस बात से अवेयर रहना चाहिए। Dear angels, my dear spirits, please message provide करिए, मेरे कलेक्टिव्स को किस बात से अवेयर रहना चाहिए। या प्लीज़ मैसेज प्रोवाइड करिए। ओके, या आपके धन को फ्रीज करने की कोशिश हम्म, करी गई है, ठीक है, लेकिन वो जस्ट अभी के अभी बैकफायर कर दी गई है, ठीक है। जो ब्लॉकेजेस उस पर्सन ने क्रिएट करने की कोशिश करी थी, ठीक है, ये सब कुछ बैकफायर कर दिया गया है। Send it back to sender immediately. ये जो कुछ भी ब्लॉकेजेस उस पर्सन ने क्रिएट करने की कोशिश करी है, ठीक है, ये सारी ब्लॉकेजेस उसके ही जीवन में लागू होनी चाहिए। मल्टीप्लाई इंटू हंड्रेड, उसका सब कुछ रुक जाना चाहिए, ठीक है। जो कुछ भी उसने फ्रीज करने की कोशिश करी है, ये उस पर्सन के जीवन में वो चीज़ें फ्रीज हो जानी चाहिए। ओके, मल्टीप्लाई इंटू हंड्रेड, सौ गुना मल्टीप्लाई होकर सारी negativity please send it back to sender immediately. या आपके जीवन में, या ओके, आपके जीवन में, या मैंने बोला ना, उस पर्सन को पता है कि आप बहुत भाग्यशाली हैं, ठीक है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स, आप आ, You know एक तरह से साक्षात लक्ष्मी जी का अंश है, ठीक है, माँ लक्ष्मी का अंश है आप, राइट। सो आपके पास किसी भी चीज़ की कोई कमी नहीं है एंड लव ऑफर आपकी तरफ आ रहे हैं, अपार प्रेम आपकी तरफ आ रहा है, ठीक है, जिसकी जिसको इस पर्सन ने ब्लॉक करने की कोशिश करी है, ठीक है। आपको स्पिरिचुअली ये पर्सन स्टॉक करता है, स्पिरिचुअली आपकी आध्यात्मिक प्रगति पर इस पर्सन की पूरी तरह से नज़र बनी रहती है। आप किस तरह से आध्यात्मिक प्रगति कर रहे हैं उस चीज़ पर इस पर्सन की पूरी नज़र रहती है। दुर्भाग्य से ये आपके परिवार का व्यक्ति है, ठीक है, आपके आ, आपके इमीडिएट परिवार का व्यक्ति हो सकता है या फिर आपके ससुराल पक्ष का कोई व्यक्ति हो सकता है, लेकिन दुर्भाग्यवश आपको इस पर्सन को फैमिली का पार्ट मानना पड़ता है, ठीक है। सो ये ऐसा पर्सन है जो आपके जीवन में ब्लॉकेजेस क्रिएट करने की कोशिश करता है, लेकिन इनका अंत कर दिया गया है। आपकी जो पावरफुल एनर्जी है, ठीक है, उसके आगे इसकी भेजी हुई गंदी शक्तियाँ, ठीक है, उनको मार भगाया गया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर किस तरह से लोग मरे पड़े हैं, या कैन you see these, ये सब डेमोनिक एंटिटीज हैं जो आपकी तरफ भेजी गई थी एंड इनको बैकफायर किया गया है। आपने थोड़ा बहुत अपनी एनर्जी में डिस्टर्बेंस फील किया होगा, लेकिन ये आपको पूरी तरह से इफेक्ट नहीं कर पाया है और ना ही कभी कर पाएगा। ये जो नेगेटिविटी है ये आप पर कभी भी इम्पैक्ट नहीं डाल पाएगी, ठीक है। सो आप अलाइन रहिए, हमेशा डिवाइन एनर्जी से डिवाइनली गाइडेड रहिए, ठीक है, ईश्वर के सानिध्य में रहिए, उनके जो दूत हैं, ठीक है, जो देवदूत हैं, एंजल्स हैं, एंसेस्टर्स हैं, उनके द्वारा भेजे गए मैसेजेस आप तक पहुंचते रहेंगे और चीज़ें बैकफायर होती रहेंगी, ठीक है। सो ये बहुत श्योर शॉर्ट मैसेज है, किसी पर्टिकुलर पर्सन के लिए ये मैसेज आ रहा है एंड uh, हो सकता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर आपके लिए स्पेसिफिक हो। जब तक आप डिवाइन एनर्जीज के सानिध्य में हैं, कोई भी नेगेटिविटी आपके ऊपर अटैक नहीं कर पाएगी, आपके जीवन पर अटैक नहीं कर पाएगी, ठीक है, उसकी नहीं चलेगी, एक भी नहीं चलेगी, ठीक है। आपको इस बात पर पूरी तरह से विश्वास है और इस विश्वास को हमेशा कायम रखिएगा, ठीक है। एंड ये जो दिव्य ऊर्जा, जो दिव्य लाइट, दिव्य प्रकाश, जो हायर सोर्स से दिव्यता बरस रही है, उस दिव्य ऊर्जा के अंदर आपको रहना है, ठीक है। उस डिवाइन प्रकाश के अंदर, उस दिव्य प्रकाश के अंदर आपको रहना है, सो that आप इन चीज़ों से, इन नेगेटिविटीज से अनटच्ड रहें। ये नेगेटिविटी आपको टच करते ही रिब्यूक हो जाए, बैकफायर हो जाए, ठीक है, वापस उसी घटिया व्यक्ति के पास जाकर गिरे जिसने इस तरह की चीज़ आपकी तरफ भेजी है। सो, आपके एंसेस्टर्स बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं इस पर्सन से, ठीक है, बहुत ज़्यादा गुस्सा है, बहुत क्रोधित हैं वो, ठीक है। आपके एंसेस्टर्स आपको पूरी तरह से प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं।
राइट? अगर आपको कहीं पर बटरफ्लाइज वगैरह दिख रही हैं, आपको बटरफ्लाई दिख रही है इस कार्ड में, ठीक है, तो आपको अगर अपने अराउंड कहीं बटरफ्लाइज दिख रही हैं तो इसका मतलब आपके जो लव्ड वंस हैं, जो आपके एंसेस्टर्स हैं, जो अब इस दुनिया में नहीं हैं, उनका विशेष आशीर्वाद आपको प्राप्त है और वो आपकी रक्षा कर रहे हैं, ठीक है। आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एनर्जी है आपके एंसेस्टर्स की, वो आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, राइट। सो इन्होंने जो कुछ भी ब्लॉक करने की कोशिश करी है, वो चीज़ें इन लोगों ने आपके जीवन में वो इल्यूजन क्रिएट करने की कोशिश करी है सो that आप अपनी ब्लेसिंग्स को आते हुए ना देखें, ठीक है। आपने रिसेंटली अपने जीवन में कुछ बदलाव महसूस करे होंगे, ठीक है, सब कुछ ठीक होने लग गया था एंड अचानक से इन लोगों ने वापस से आपकी एनर्जी में डिस्टर्बेंस क्रिएट करने की कोशिश करी, क्योंकि ये पूरी तरह से वॉच रखते हैं आपकी ऊर्जा पर, आपकी एनर्जी पर। ये लोग पूरी तरह से you know नज़र बनाकर रखते हैं, मॉनिटरिंग स्पिरिट्स भेजते हैं, ठीक है, ताकि आप पर नज़र बनाकर रखी जा सके। आपकी तरफ ब्लेसिंग्स आ रही थी, लव ऑफर्स आ रहे थे, धन की स्थिति भी आपकी बहुत अच्छी हो रही है, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें इन लोगों से छिपी नहीं है, ये लोग मॉनिटरिंग स्पिरिट्स भेजकर ये सारी चीज़ें पता लगा लेते हैं, ठीक है। उन मॉनिटरिंग स्पिरिट्स को मार कर भगा दिया गया है, उन मॉनिटरिंग स्पिरिट्स का एंड कर दिया गया है। The death का कार्ड है यहाँ पर, ठीक है, अंत कर दिया गया है उन मॉनिटरिंग स्पिरिट्स का। जो ब्लॉकेजेस आपके जीवन में क्रिएट करने की कोशिश करी जा रही थी, जो फ्रीज करने की कोशिश करी जा रही थी आपकी ब्लेसिंग्स को, ठीक है, उस चीज़ को you know पूरी तरह से एंड कर दिया गया है, उसका अंत कर दिया गया है। एंड आपके लिए उन चीज़ों का अंत हुआ है, लेकिन उन लोगों को ये चीज़ें मल्टीप्लाई इंटू हंड्रेड, सौ गुना मल्टीप्लाई होकर के ये चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी। फिलहाल वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं, बहुत वुंडेड हैं, बहुत ज़्यादा घायल हैं, ठीक है। अभी वो लोग और ज़्यादा दयनीय स्थिति में पहुंचने वाले हैं, क्योंकि ये चीज़ें सारी उनके पास सौ गुना मल्टीप्लाई होकर गई हैं, ठीक है। और इस चीज़ का प्रभाव अब उनके जीवन में दिखने वाला है सौ गुना तेज़ी से, okay. So they should not mess up with you. आपके साथ बिल्कुल भी उन लोगों को उलझना नहीं चाहिए और बार बार वो लोग अपने आप को रिस्क पर डाल रहे हैं, ऐसा करके अपने लिए बुरे कर्म जनरेट कर रहे हैं, अपने लिए खराब, अपने लिए बुरे कर्म कमा रहे हैं, बजाय कि अपनी प्रगति पर ध्यान देने के वो लोग आपको बर्बाद करने के लिए पूरी तरह से you know अपना टाइम वेस्ट करने में लगे हुए हैं, जो कि कभी होने वाला नहीं है। उल्टा सौ गुना मल्टीप्लाई होकर उनके जीवन पर ही वो चीज़ लागू होने वाली है, ठीक है। आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए, all the negative energy return back to sender, multiply into hundred. आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए, जो कुछ भी मेरी तरफ भेजा गया है वो सब कुछ सौ गुना मल्टीप्लाई होकर के उसी व्यक्ति के पास जाकर गिरे, उसी व्यक्ति पर प्रहार करे जिस व्यक्ति ने मेरी तरफ ये सब कुछ भेजा है, और सौ गुना तेजी से उस व्यक्ति के ऊपर ही उन चीज़ों का प्रभाव हो, उन चीज़ों का प्रहार हो, ठीक है। So send it back to sender immediately. या देखते हैं ये कौन लोग हैं, इनकी क्या पहचान है। Let's see. या हम्म आपकी स्टेबिलिटी से जलते हैं, ठीक है। आपका जो अच्छा समय है उससे वो लोग परेशान हैं, ठीक है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून, आपका लक आपका साथ दे रहा है, आपका भाग्य आपका साथ दे रहा है, आपका जो फोकस है अपने वर्क पर है, अपनी प्रगति पर है, अपने जीवन पर है, आपकी स्टेबिलिटी से वो लोग जलते हैं, ठीक है। आपकी स्टेबिलिटी से उन लोगों को बहुत परेशानी है। आप बहुत स्टेबल पर्सन हैं। या आपके जीवन में जो सेलिब्रेशंस हैं उनसे उन लोगों को परेशानी है, या आपकी दिव्यता से परेशानी है, ठीक है। आप आ, या आपकी विश पूरी होने वाली है, ठीक है। आपने जिस दिन फोकस कर लिया कि आपके शत्रुओं का अंत अब निश्चित हो जाना चाहिए, क्योंकि अब आप परेशान हो चुके हैं उनके द्वारा करे गए टोने टोटकों को झेल झेल कर, अब आप थक चुके हैं, ठीक है। सो जिस दिन आपने ये फोकस कर लिया कि आपके शत्रु का अब अंत होना ही होना चाहिए, ठीक है, सो ये चीज़ होने वाली है। बार बार के टारगेट से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, ठीक है। आपकी विश पूरी होने वाली है, ठीक है। आपकी हर एक विश पूरी होगी, जो कुछ भी इच्छा है, जो मनोवांछित इच्छा है वो आपकी पूरी होगी, ठीक है। आप सेलिब्रेशंस एंजॉय करने वाले हैं। जिन लोगों से आप प्रेम करते हैं, जो आपसे प्रेम करते हैं, आप उन लोगों के साथ एंजॉय करने वाले हैं। आपको जीवन में अच्छा करते हुए देखकर और खुद को दयनीय स्थिति में देखकर, ठीक है, आपकी स्थिति, you know, आप क्वीन हैं, किंग हैं, किंग ऑफ पेंटिकल्स, और ये पेज है, ठीक है। पेज जो है वो बहुत वीक स्थिति को दर्शाता है, ठीक है। सो ये धन, जो धन की स्थिति है इस पर्सन की, वो बहुत ज़्यादा दयनीय स्थिति है, ठीक है। दरिद्रता की हालत में ये पर्सन पहुंच गया है और ये जो हालत है ये इस पर्सन की खुद हुई है, ठीक है। इस पर्सन ने खुद अपने कर्मा कमाए हैं। आप पूरी तरह से अपने जीवन पर फोकस्ड हैं और ये पर्सन आपके ऊपर फोकस्ड है। ये पर्सन दुखी है आपको अच्छा करते हुए देखकर, ठीक है। आपकी हैप्पीनेस को देखकर ये पर्सन दुखी है, आपकी खुशियों को देखकर ये पर्सन दुखी है, ठीक है। और इसी वजह से ये पर्सन आपको टारगेट करता है। आप संतुष्ट हैं जीवन में, जो कुछ भी ईश्वर ने आपको दिया है आप उस चीज़ को लेकर के संतुष्ट हैं, या। और ये चीज़ देख करके ये एटीट्यूड आपका इस पर्सन को बहुत ज़्यादा परेशान करता है, ठीक है। आप जीवन से संतुष्ट हैं, राइट। ये चीज़ इस पर्सन को बहुत ज़्यादा परेशान करती है। या हम्म। आपको आपके जीवन में डेफिनेटली रुकावटें क्रिएट करने की कोशिश करी हैं, जो बैकफायर हुई हैं, इस कार्ड का रिवर्स में आना, ठीक है? ये सब कुछ, ये जो बर्डन आपके जीवन में क्रिएट करने की कोशिश करी गई है अभी रिसेंटली विद इन 24 टू 48 आवर्स के बीच में जो आपके जीवन में कठिनाइयाँ क्रिएट करने की कोशिश करी हैं, ये तुरंत बैकफायर हुआ है, ठीक है? इसका प्रभाव आपके जीवन पर बिल्कुल भी नहीं पड़ा है। आपने तुरंत उस चीज़ को सेंस कर लिया है। अब आप you know negativity को बहुत क्विकली सेंस करते हैं और द मोमेंट आप सेंस करते हैं वो चीज़ बैकफायर होती है, ठीक है? और आपको और ज़्यादा अवेयर कराया जा रहा है कि ऐसी कोई एनर्जी आपकी तरफ भेजी गई है और आपको जो चीज़ आप डिज़र्व करते हैं, ठीक है, आपके साथ न्याय किया जा रहा है, यूनिवर्स आपके साथ न्याय कर रहे हैं, जो चीज़ आप एक्चुअल में डिज़र्व करते हैं वो चीज़ आपको दी जाएगी, ठीक है? या the wait is over, victory is yours. या सो या आप बहुत धैर्यवान व्यक्ति हैं, ठीक है? आप बहुत धैर्यपूर्वक अपनी विक्ट्री का वेट कर रहे हैं। आपको विश्वास है कि ईश्वर आपका साथ देंगे और उन्होंने दिया है, ठीक है? उन्होंने वापस से उस एनर्जी को बैकफायर किया है और सौ गुना तेज़ी के साथ वो बैड एनर्जी, वो नेगेटिव एनर्जी जो उस पर्सन ने आपकी तरफ भेजी थी वो उस पर्सन के ऊपर ही अटैक करने जा रही है, ठीक है? उस पर्सन पर ही उस एनर्जी का अटैक होने वाला है। या राइट, ओके। सो यहाँ पे कुछ राशियाँ आई हैं, मैं आपको बता देती हूँ। सिंह राशि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, कन्या राशि स्ट्रॉन्ग है, कुंभ राशि बहुत स्ट्रॉन्ग आई है, तुला राशि है यहाँ पे। या हम्म मैं स्पेसिफिक पहचान जानना चाहती हूँ, ये कौन पर्सन है, ठीक है? प्लीज़ मुझे पहचान बताइए। जिस किसी ने भी ये नेगेटिव अटैचमेंट भेजने की कोशिश करी है, या ये कौन पर्सन है, या ये ब्लॉक्ड है, ये पर्सन ब्लॉक कर दिया गया है आपकी एनर्जी से, ठीक है? इस पर्सन की एनर्जी आपको एक्सेस नहीं कर सकती, ठीक है? ये आपको एक्सेस नहीं कर सकता, इसीलिए ये मॉनिटरिंग स्पिरिट्स भेज रहा है। या इस नेगेटिव पर्सन को ब्लॉक कर दिया गया है आपके जीवन से। ओके ओके हम्म फैमिली के हैं ये, जो कोई भी है, ठीक है, ये फैमिली के लोग हैं, राइट। आपके जीवन में बहुत क्योस क्रिएट करना चाहते हैं, बहुत लड़ाई झगड़े क्रिएट करना चाहते हैं। डेविल एनर्जी, यस, सी ये कंफर्मेशन, ये चीज़ बैकफायर हुई है, इस कार्ड का रिवर्स में आना, ठीक है, ये डेफिनेटली बैकफायर हुई है। सौ गुना मल्टीप्लाई होकर के ये मॉन्स्टर उन्हीं के पास वापस गया है और उनके ऊपर ही प्रभाव दिखाने वाला है और उन्हीं के ऊपर ही अटैक करने वाला है, उस पर्सन के ऊपर ही ये चीज़ अटैक करने वाली है, ठीक है, सौ गुना तेज़ी से। जो जो केओस, जो लड़ाई झगड़े, अशांति आपके जीवन में क्रिएट करने की कोशिश करी थी, उस पर्सन के जीवन में ही उन चीज़ों का प्रभाव आने वाला है। ये आपके ससुराल पक्ष के लोग हैं, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे आई है। और ये लोग आपको बहुत ज़्यादा हाई प्लेस पे देखते हैं, ठीक है। ईश्वर की विशेष ईश्वर की विशेष कृपा है आप पर, ठीक है। ये चीज़ इन लोगों को अच्छे से पता है। फाइव फाइव की एनर्जी है यहाँ पे, मैंने आपको बताया ना, फाइव फाइव बहुत स्ट्रांग है, या राइट, फाइव फाइव की एनर्जी है यहाँ पे। आपको हो सकता है फाइव फाइव बहुत दिख रहा हो, हो सकता है आज सुबह आपको फाइव फाइव दिखा हो, या कुंभ राशि हो सकती है, वृष राशि हो सकती है, हम्म सिंह राशि बहुत स्ट्रांग आई है, बहुत फायरी एनर्जी है, आग लगी हुई है इस पर्सन के मन में, ठीक है, आपकी प्रगति को देखकर बहुत ज़्यादा जलन, बहुत ज़्यादा परेशानी, हम्म आपको बहुत हाई पोजीशन पर देख रहे हैं ये लोग, ठीक है, ऐसी पोजीशन पर ये लोग देख रहे हैं जिस पोजीशन पर ये कभी पहुंच नहीं सकते हैं, ठीक है, दी एम्परर। और इन लोगों को परेशानी है कि आपको ये उपाधि क्यों दी गई, आप ईश्वर के प्रिय क्यों हैं, उस चीज़ से इन लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी है और उसी चीज़ का बदला ये लोग आपसे लेना चाहते हैं, उसी चीज़ का रिवेंज ये लोग आपसे लेना चाहते हैं, ठीक है। बहुत सारे चैलेंजेस इन्होंने आपकी तरफ भेजा है, ठीक है। आप देख रहे हैं ये सारी वॉन्स, हम्म ये सारे जो चैलेंजेस हैं ना, ये उनके जीवन में अब एंटर करने वाले हैं सौ गुना और ज़्यादा ताकत के साथ, सौ गुना और ज़्यादा अटैकिंग एनर्जी के साथ, ठीक है। या सो इन्होंने जितना आपको घायल करना था कर लिया एंड uh, अब इन लोगों को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया गया है आपकी एनर्जी से एंड uh, ये लोग वेट कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन uh, इनका जो वेट है ना वो इनके लिए बहुत भारी पड़ने वाला है। इनको पता नहीं है कि ये अपने ही अंत का वेट कर रहे हैं, अपनी ही एंडिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है, और अपनी एंडिंग को ही अपने पास बुला रहे हैं बार बार, ठीक है। ये लोग सुधरने का नाम नहीं ले रहे हैं, दूर से ही आप पर नज़र रखते हैं, दूर से ही आप पर स्पाई करते हैं, ठीक है, प्रिटेंड करते हैं कि ये आपके जीवन से जा चुके हैं, लेकिन ये आप पर नज़र बनाकर रखते हैं, आपके जीवन पर नज़र बनाकर रखते हैं। आप देख रहे हैं इस पर्सन के कदम दूसरी डायरेक्शन में है और इसका जो चेहरा है वो दूसरी डायरेक्शन में है। सो ये लोग डेफिनेटली आपके जीवन पर पूरी तरह से नज़र बनाकर रखते हैं। हर एक चीज़ ये लोग वॉच करते हैं, आप कहाँ जाते हैं, आप क्या करते हैं, ठीक है, आ, आपके जीवन का हर एक मूव ये लोग पता लगाने की कोशिशों में लगे रहते हैं। एंड राइट, ये बहुत बिट्रेयल एनर्जी है, ठीक है। ये लोग आपसे ऐसे प्रिटेंड करते हैं जैसे कि आपके लिए बहुत सारे इमोशंस हैं, ये बेसिकली आपकी फैमिली के ही लोग हैं, ठीक है। और ये आपके जीवन में देख रहे हैं कि आप संपन्न हो हर प्रकार से, और उस चीज़ से इन लोगों को बहुत परेशानी है। आपकी प्रगति से, ठीक है, आप ईश्वर के प्रिय हैं, उससे कई तरह की परेशानियां हैं इनको, और इनका सामर्थ्य नहीं है कि ये लोग ईश्वर से लड़ सके, ठीक है। इसीलिए ये आपको अटैक कर रहे हैं और बेवजह अटैक कर रहे हैं, ठीक है। झूठा प्यार जताना और आपके पीठ पीछे आपके लिए चैलेंजेस क्रिएट करना, दिक्कतें क्रिएट करना, आपके लिए गलत सोच रखना, ठीक है, आपकी प्रगति में बाधाएं उत्पन्न करने की कोशिश करना, इस तरह की मंशा है इन लोगों की, जो कि बिल्कुल भी पूरी होने वाली नहीं है, ठीक है। किसी भी सूरत में ये चीज़ें पूरी होने वाली नहीं है। सो जिस किसी की भी जैसी भावना आपके लिए रहेगी उसको उसी प्रकार का परिणाम अपने जीवन में देखने को मिलेगा। ये बहुत क्लियर है, ठीक है। आपके लिए जो कोई जैसी भावना रखेगा बिल्कुल वैसा ही वो भोगेगा, ठीक है। आप जैसा जिसके लिए भावना रखेंगे आपके जीवन में वही चीज़ें होंगी। ये यूनिवर्स का रूल है, ये थंब रूल है, ठीक है। हम जैसी भावना जिस किसी के लिए रखते हैं हमारे जीवन में वही चीज़ें घटित होती हैं, क्योंकि हमारा ये जो माइंड है ना, ये केंद्र है। यूनिवर्स को हम सिग्नल देते हैं इस माइंड से, इन थॉट्स से, इन विचारों से, और जहाँ से वो सिग्नल जनरेट होता है यूनिवर्स वहीं पर उन चीज़ों को फलित करता है, वहीं पर उन चीज़ों को प्रदान करता है, ठीक है। Let's see आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है, गाइडेंस लेते हैं। या क्लोक ऑफ विजडम, या you already know the answer you seek, trust what you know. तो आपको ऑलरेडी पता है कि ये कौन लोग हैं, ठीक है। आपको पता है कि आपके जीवन में इस तरह के लोग हैं, ठीक है। हो सकता है आपकी कुंडलिनी जागृत है, मैंने आपको बताया कि हो सकता है आपको टू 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 दिखता हो, तो आपका, आपकी कुंडलिनी एक्चुअल में जागृत है, आप बहुत ज्ञानी हैं, ठीक है, बहुत ज्ञान है आपके अंदर। या माँ राधा की एनर्जी है, तो जो भी डिफरेंसेस ये लोग क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं ना आपके वैवाहिक जीवन में, आपकी लव लाइफ में, ठीक है, आ, ये सब कुछ हील हो जाएगा, ठीक है। और जो कुछ भी दिक्कतें ये लोग आपके जीवन में क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे वो इनके जीवन में ही एक्चुअल में क्रिएट होने वाली हैं, ठीक है। हंड्रेड टाइम्स मल्टीप्लाई होकर के वो चैलेंजेस इनको फेस करने पड़ेंगे, right. Rediscover a lost part of yourself, experience relationship harmony and healing. या सो आपकी रिलेशनशिप्स में हीलिंग होगी, ठीक है, आपके रिलेशनशिप्स में हार्मनी आएगी, सद्भाव आएगा, ठीक है। And you already know the answers, आपको जो आंसर्स पता करने हैं आपको ऑलरेडी वो चीज़ें पता हैं, आपको पता है कि आपको टारगेट किया गया है, ठीक है। आपको क्लियरली You know आपकी आत्मा बता देती है, आपका इंट्यूशन आपको पूरी तरह से uh, इस चीज़ से अवेयर करा देता है। और uh, मेरी ड्यूटी है कि मैं आपको इस चीज़ से सावधान करूँ और इन चीज़ों को बैकफायर करूँ। सो, मैं अपनी ड्यूटी हमेशा निभाती रहूँगी और आपकी सेवा में हमेशा लगी रहूँगी। एंड डेफिनेटली इन चीज़ों को हम बैकफायर करते रहेंगे because जो डिवाइन फैमिली है उसको कोई भी टारगेट नहीं कर सकता, ठीक है। जो दिव्य शक्तियों का अंश है उन्होंने बहुत कुछ झेला है लाइफ में, अब और नहीं, ठीक है। जो भी डिवाइन फैमिली को अटैक करने की कोशिश करेगा या हमारे दिव्य परिवार के किसी भी मेंबर को अटैक करने की कोशिश करेगा, ठीक है, उस पर्सन की तरफ उसी की गंदी मंशाओं को सौ गुना और मल्टीप्लाई करके उसी के ऊपर फेंका जाएगा और उसकी ही गंदी मंशा उसके ऊपर अटैक करेंगी, ठीक है। और हमारे जो Divine FAMILY MEMBERS हैं वो पूरी तरह से सुरक्षित रहेंगे, सेफ रहेंगे। या your twin flame is heavily thinking about you. So आपके जो ट्विन फ्लेम है वो आपके बारे में इस समय सोच रहे हैं, ठीक है। यस, हो सकता है आपका अपने ट्विन फ्लेम के साथ कुछ you know कुछ बहस हुई हो, छोटी मोटी कुछ नोकझोंक हुई हो। अब उस लेवल तक चीज़ें नहीं बिगड़ती हैं, उस लेवल तक स्थिति नहीं बिगड़ती है जैसे पहले आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती थी, क्योंकि अब आप पूरी शक्ति में आ चुके हैं, ठीक है। आपने अपनी शक्ति को पहचाना है और आप डिवाइनली गाइडेड हैं, ईश्वर के द्वारा पूरी तरह से सुरक्षित हैं। आपका जो मार्ग है वो स्वयं ईश्वर प्रशस्त कर रहे हैं, वो आपका मार्गदर्शन कर रहे हैं, तो कोई भी नेगेटिव एंटिटी आपको परेशान नहीं कर सकती है। Goddess Lakshmi is with you forever, I told you, ठीक है। माँ लक्ष्मी, मैंने आपको इस रीडिंग की शुरुआत में बताया था कि आप माँ लक्ष्मी का अंश हैं, ठीक है। सो माँ लक्ष्मी हमेशा आपके साथ हैं, फॉर एवर, ठीक है, अनंत काल तक, क्योंकि वो आपकी माँ है, ठीक है, आप उन्हीं का अंश हैं। पवित्र शक्ति, इसीलिए आपको टारगेट करते हैं ये लोग, इसी चीज़ से ये लोग चिढ़ते हैं, जलते हैं, क्योंकि वो डार्क फोर्सेस हैं, ठीक है। और दुर्भाग्यवश वो आपका परिवार है, ठीक है, वो आपके परिवार के लोग हैं। ये दुर्भाग्य की बात है। Things are not going good in your life, या आपके जीवन में फिलहाल कुछ चीज़ें डिस्टर्बिंग थी, ठीक है, कुछ दिक्कतें चल रही थी जिनको बैकफायर कर दिया गया है, ठीक है। जो भी डिस्टर्बिंग एनर्जी थी उसको बैकफायर कर दिया गया है। हम्म, you bounce back, और आपने वापस से बाउंस बैक किया है, वापस से अपनी जगह हासिल करी है, ठीक है। आपको सप्रेस करने की कोशिश करी जाती है, दबाने की कोशिश करी जाती है, ठीक है, ब्लॉक करने की कोशिश करी जाती है, ट्रैप करने की कोशिश करी जाती है। जो चीज़ बैकफायर होती है, आप कभी भी किसी चीज़ से रुक नहीं सकते हैं, थक नहीं सकते हैं, आपको रोका नहीं जा सकता, ठीक है। You bounce back, आप बाउंस बैक होते हैं और ज़्यादा पावरफुल एनर्जी के साथ। Stay away from clingy people, hmm, चिपकू लोगों से दूर रहिए, ठीक है। जो चिपकू लोग हैं आपको ड्रेन करने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे दूर रहिए।
आपके पार्टनर और आपको आत्ममंथन की ज़रूरत है, ठीक है? या so friends please do not force this reading, ठीक है? हो सकता है कुछ पार्ट्स में आपके लिए कोई मैसेज आया हो। सो uh, so, जिस किसी के लिए भी ये मैसेज है, अगर आपको अटैक किया जाता है तो आपके पार्टनर अपने आप ही इफेक्ट होते हैं, ठीक है? सो, आपको और आपके पार्टनर को दोनों को आत्ममंथन करने की ज़रूरत है, यहाँ पे ये कहा जा रहा है। They can't control you anymore. आप फ्री हैं। कमेंट सेक्शन में लिखिए I am free, ठीक है? कोई मुझे रोक नहीं सकता, कोई मुझे बांध नहीं सकता, मुझे कोई कंट्रोल नहीं कर सकता। I am free, they can't control you, आपको कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, ठीक है? या I want you forever, कोई आपको हमेशा के लिए अपने साथ चाहता है, ठीक है? कोई बोल रहा है I want you forever, okay. Divine protection, hmm, Divya protection, Divya सुरक्षा आपके साथ चलती है, ठीक है? अभेद्य कवच आपके साथ चलता है। जिस कवच में एंटर होने की कोशिश करती है नेगेटिव एनर्जी, ठीक है, उस पर्सन के द्वारा भेजी गई गंदी जो एंटिटीज़ हैं वो आपके आभा मंडल से अटैच होने की कोशिश करती हैं, लेकिन आपका आभा मंडल पूरी तरह से क्लेंस कर दिया गया है। आपके आभा मंडल से कुछ भी अटैच नहीं हो सकता because आपके साथ डिवाइन प्रोटेक्शन चलता है। यस, आपके साथ डिवाइन प्रोटेक्शन चलता है। कमेंट सेक्शन में लिखिए मेरे साथ डिवाइन प्रोटेक्शन चलता है। ओके, you inspire me, आप किसी को इंस्पायर करते हैं, ठीक है? कोई आपसे इंस्पायर्ड है। थ्रोट चक्रा ब्लॉक करने की कोशिश करी गई है, ठीक है? हो सकता है आप बोलते बोलते you know रुक जा रहे हो एंड uh, आपको you know अपनी बात को एक्सप्रेस करने में दिक्कत हो रही हो। सो डियर स्पिरिट्स, प्लीज़ मुझे नए मैसेजेस प्रोवाइड करिए, कुछ न्यू मैसेजेस प्रोवाइड करिए प्लीज़। या स्पिरिचुअल अटैक्स, आपके ऊपर एक्चुअल में स्पिरिचुअल अटैक्स किए जा रहे थे, ठीक है? आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा को आगे बढ़ने से रोका जा रहा था, ठीक है? आपकी ऊर्जा को चुराने की कोशिश कर रहे थे, आपकी you know जो आस्था है, जो बिलीफ है ईश्वर में, उसको रोकने की कोशिश करी जा रही थी, ठीक है? आपको नेगेटिविटी की तरफ घसीटने की कोशिश करी जा रही थी, ओके, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि आप दिव्य अंश हैं, right? Dead end for enemies, dead end for enemies. तो आपके एनिमीज का अंत निकट है, आपके एनिमीज का अंत आ चुका है, ठीक है? डेड एंड फॉर एनिमीज, उनके पास अब कोई रास्ता नहीं है, उनके पास अब कोई बच के भागने का कोई रास्ता नहीं बचा है, ओके? डेड एंड आ चुका है आपके एनिमीज का।
और जिस दिन आपने ये चीज़ फोकस कर ली कि आपके शत्रुओं का अंत होना ही होना चाहिए, अब आप ऊब चुके हैं, ठीक है? स्पिरिचुअल अटैक्स को झेल झेल कर, साइकिक अटैक्स को झेल कर, ब्लैक मैजिक ईविल चीज़ों को झेल कर पक चुके हैं आप, थक चुके हैं, राइट? जिस दिन आपने ये चीज़ सोच लिया, जिस दिन आपने ईश्वर से ये चीज़ मांग ली, राइट, तो वो चीज़ आपको मिलकर ही रहेगी। वो तो आपकी अच्छाई है कि आप इन चीज़ों को नहीं मांगते, आप कभी किसी का बुरा नहीं सोचते हो, आप सिर्फ और सिर्फ अपने जीवन पर फोकस करते हो, अपने वर्क पर फोकस करते हो, आप कभी किसी का बुरा सोचने में विश्वास नहीं रखते हो, ठीक है। सो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं आपके जो शत्रु हैं, ठीक है, आपकी अच्छाई का फ़ायदा उठाते हैं। लेकिन अब और नहीं, अब उनको सावधान हो जाना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अब उनके पास जो भी मौके थे वो ख़त्म हो चुके हैं। And now it's the dead end for your enemies. आपके एनिमीज़ का एंड निकट है, ठीक है। आपकी सिद्धियों को चुराने की कोशिश करी गई, लेकिन ये असंभव है। स्पिरिचुअल अटैक्स करे गए ना, आपकी सिद्धियों को चुराने की कोशिश करी गई है, ठीक है, आपके भाग्य को चुराने की कोशिश करी गई है, राइट, जो कि असंभव है, संभव नहीं है ये। Okay, I am crazy about you. So कोई क्रेजी है आपके लिए, ठीक है, कोई दीवाना है आपका, ओके, किसी को दीवानगी है आपकी, okay. Hmm, spell works through edibles. Hmm, so आपको खाने पीने की चीज़ों में मिलाकर कुछ देने की कोशिश करते हैं ये लोग, कि जो कोई भी पर्सन है या जो लोग हैं, ग्रुप ऑफ पीपल, ठीक है, सो ये आपको खाने की चीज़ों में मिलाकर कुछ देने की कोशिश करते हैं, आपकी सिद्धियों को चुराने के लिए, आपके भाग्य को चुराने के लिए, आपके जीवन को आगे बढ़ने से रोकने के लिए। So I can see fourteen fourteen while doing this reading, तो हो सकता है आपको कुछ एंजल्स कहना चाह रहे हैं। Fourteen fourteen, okay. So I want to leave you forever, कोई कह रहा है। मुझे लगता है आप के मन में ये चीज़ डाली जा रही है ताकि आप अपने you know partner से दूर हो जाओ। तो ये लोग आपको आपके पार्टनर से दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, आपके दिमाग में ये चीज़ें डालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, आपको आपके पार्टनर से दूर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, इस तरह के विचार ये आपके मन में फीड करने की कोशिश कर रहे हैं। Enemies have their eyes on your money. I told you, आपके धन पर नज़र है, कंफर्मेशन स्पिरिट्स की तरफ से कंफर्मेशन आया है। एनिमीज, शत्रुओं की आपके धन पर नज़र है, ठीक है। सो आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहना है। मैंने आपको पहले भी बताया कि ये बहुत ज़्यादा लालची लोग हैं। You are the boss, आप एक एम्परर हैं, ठीक है, एम्परर की गद्दी पर आप बैठे हैं।
वो चीज़ देखकर इन लोगों को बहुत परेशानी होती है। हेटर्स की पहचान सुनिए, आपके हेटर्स की पहचान आई है यहाँ पे। वेयर्स डार्क लिपस्टिक, ठीक है, आपका हेटर डार्क कलर की लिपस्टिक लगाता है, शॉर्ट हेयर है, ज़्यादा लंबे बाल नहीं है, शॉर्ट हेयर होंगे, ठीक है। डेयरिंग है, बहुत ज़्यादा डेयरिंग है, आ, सामने से भिड़ना उस पर्सन को बहुत पसंद है, ठीक है। किसी भी चीज़ के लिए आ, कुछ भी कर गुजरना उस पर्सन को बहुत पसंद है। स्मोकर हो सकता है ये पर्सन, फीमेल है तो भी हो सकता है ये स्मोक करती हो, ठीक है, स्मोकर, या हो सकता है स्मोक के साथ ये पर्सन कुछ you know किसी तरह की गंदी क्रियाएं वगैरह करती हो, ठीक है, धुआं वगैरह का इस्तेमाल करके। Pretends to be religious like you, आपके जैसी रिलीजियस, आपके जैसा रिलीजियस बनने का ढोंग करता है ये पर्सन, ठीक है, आपके जैसा आध्यात्मिक दिखाने की कोशिश करता है ये पर्सन। झूठ मूठ की भक्ति ये दिखाता है ये पर्सन, ठीक है, ढोंगी पर्सन है, ढोंगी नंबर वन। प्लीज स्पिरिट्स मुझे कुछ न्यू मैसेजेस दीजिए यार। या your abundance is coming, ठीक है, आपके जीवन में जो भी रुकावटें क्रिएट करने की कोशिश कर रहे थे, जो संपन्नता आपकी तरफ नहीं आ पा रही थी, वो इसीलिए नहीं आ पा रही थी क्योंकि ये लोग रुकावटें क्रिएट कर रहे थे, ठीक है, फ्रीज कर रहे थे आपकी संपन्नता को। इसीलिए हो सकता है ब्रेक्स में आपके पास धन आ रहा हो, धीरे धीरे करके आपकी तरफ आ रहा हो, लेकिन अब आपका जो धन है जिस पर आपका ही अधिकार है, क्योंकि आप माँ लक्ष्मी का अंश है, ठीक है, माँ लक्ष्मी आपके साथ हमेशा विराजमान है, आपके साथ हमेशा रहती हैं और संपन्नता भी आपका अधिकार है और आपकी तरफ आपका अधिकार आने वाला है और आपकी संपन्नता आपकी तरफ आ रही है, धन वर्षा आप पर होने वाली है, ठीक है। कुछ नए मैसेज दीजिए। हम्म you would be able to save money now, अब आप धन बचा सकेंगे, ठीक है, धन की बचत आप कर सकेंगे, राइट। आप धन की बचत नहीं कर पा रहे थे, आपको धन हानि हो रही थी क्योंकि ये लोग इस तरह की चीज़ें ट्राई कर रहे थे, गंदी चीज़ें ट्राई कर रहे थे आपके अगेंस्ट, ओके, आपको टारगेट कर रहे थे, आपके धन को टारगेट कर रहे थे ये लोग। God's will to make you grow, ईश्वर चाहते हैं कि आप आगे बढ़ें, ईश्वर चाहते हैं कि आप संपन्न रहें, ठीक है। तो किसी की क्या औकात है, किसी की क्या मजाल है आपको रोक पाए। God's will to make you grow, ईश्वर चाहते हैं कि आप ग्रो करें, ठीक है। ईश्वर आपको प्रगति करते हुए देखना चाहते हैं, वही तो आपके माता पिता हैं, वही आपकी आत्मा के माता पिता हैं, ठीक है। बी इन रिसीविंग मोड, या सो रिसीविंग मोड में रहिए, ठीक है। खुद को क्लोज ऑफ मत करिए, टाइप करिए कमेंट सेक्शन में, yes I am ready to receive, I am ready to receive abundance, ठीक है। I am ready to receive miracles.
फैमिली, यस, फैमिली के लोग हैं ये, ठीक है, फैमिली के लोग हैं। सो यस, ये कंफर्मेशन आया है। थैंक यू स्पिरिट्स मैसेजेस देने के लिए। एंड, uh, या इनिशियल्स ले लेते हैं, देखते हैं कौन लोग हैं। इन कुछ लेटर्स नंबर्स ले लेते हैं, देखते हैं कौन लोग हैं। या right, Z A, okay, game, I am listening game over, game, hmm, game खेलते हैं ये लोग, गेम्स। या number five, I told you number five की एनर्जी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। राइट, आई आई जी, ओके, जीत, हम्म, कुछ जीत की बात हो रही है। सी आई टी, या राइट, फिफ्टी, नंबर फिफ्टी आया है यहाँ पे, हो सकता है कहीं पर नंबर फिफ्टी स्पेसिफिक है। Big, okay, I am listening big, J Z Z, हो सकता है कोई सो रहा है, समबडी is sleeping, किसी को नींद आ रही है। टीसी, हो सकता है कोई टीसी ले रहा है कहीं से, किसी स्कूल से टीसी वगैरह की बात चल रही है। जीज, हम्म, जीज, ओके, हो सकता है कोई अपने जीजा जी को जीज कहता है, या सिम, बिग, बिग गेम, या ये लोग कुछ खेल खेल रहे थे, ठीक है, कुछ गेम खेल रहे थे और उस गेम में जीत आपकी हुई है, जीत दिव्य शक्तियों की हुई है, ठीक है। एम, इनके कुछ एम्स थे, एम्स, हम्म, बैग, या सी, आपको इस स्थिति में लाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन अब ये लोग इस स्थिति में आने वाले हैं, ये लोग बेग करने वाले हैं, ये लोग भीख मांगने वाले हैं, ठीक है। जो आपके लिए गलत चीज़ें बना रहे थे, अब वही चीज़ें उनके जीवन में होने वाली हैं सौ गुना, ठीक है। बहुत क्लियर आया है ये मैसेज। नंबर फाइव, शून्य की एनर्जी वर्क करती है आपके साथ, बहुत ज़्यादा पावरफुल शक्ति वर्क करती है, ठीक है। शिव और शक्ति ऊर्जा आपके साथ वर्क करती है। या ओके, सिट, कोई कहीं बैठने की बात हो रही है, कोई किसी को बैठने के लिए कह रहा है। हम्म, एम, Aim big, I am listening, aim big, बड़ा मकसद, है ना। E S T, S T, या कुछ कास्ट की बात हो रही है, कास्ट, या हो सकता है कुछ कास्ट डिफरेंस है, ठीक है, कास्ट का अंतर है कुछ। सो हो सकता है, अ, आपकी जहाँ शादी हुई हो, हो सकता है आपकी कास्ट अलग है, तो वो कास्ट की वजह से भी आपको टारगेट करते हो, ठीक है, वो लोग, पॉसिबल है, कुछ कास्ट से रिलेटेड आया है, बिग कास्ट, या तो कुछ कास्ट डिफरेंस है किसी पे कहीं पर, या okay, casting black magic, yes, see they cast black magic, hmm, B M, hmm, so हो सकता है इन लोगों का नेम कुछ इन लेटर्स से शुरू होता हो, राइट, ये लेटर्स हैं, इन लेटर्स से कुछ नेम्स आ सकते हैं, ये, ये इनिशियल्स हैं, हो सकता है उन लोगों के नेम इन, uh, लेटर्स से होते हो, ठीक है, जिन्होंने आपके अगेंस्ट ग्रुप बना रखा है, या राइट, और उनके ऊपर इस बार कोई भी दया नहीं करी जाए, और उन लोगों के ऊपर किसी भी तरह की कोई दया नहीं करी जाएगी। एंड, uh, जिस प्रकार का निर्दयी उन लोगों का एटीट्यूड है आपके प्रति, उसी प्रकार का निर्दयी एटीट्यूड उनके प्रति अपनाया जाएगा, ठीक है। सो फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं ये रीडिंग कंक्लूड कर रही हूँ। Thank you so much, thanks a lot, and I hope and pray for the best for you in life, and I love you all. अपना बहुत ध्यान रखिए और अपनी एनर्जी को लेकर के अवेयर रहिए और पूरी तरह से डिवाइनली गाइडेड रहिए, ठीक है। दिव्य शक्तियों के सानिध्य में रहिए और हमेशा खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। Thank you so much, thanks a lot.